नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है और मैं हूं डॉक्टर पंकज। दोस्तों, बहुत सारे व्यूअर्स होते हैं जिनकी एक कंप्लेंट रहती है कि उन्होंने जो Tuber लगाया है, lotus लगाया है, उस पर प्रॉपर्ली ब्लूमिंग नहीं हो पा रही है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि आखिर lotus में ब्लूमिंग होती क्यों नहीं है। तो कुछ एक बेसिक कारण हैं जिनकी वजह से आपके lotus में ब्लूमिंग नहीं होती है, उनमें फूल नहीं खिलता है। तो एक एक कारण पे हम आप डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो में आप हमारे साथ अंत तक बने रहें और अगर हमारी बात आपके समझ में आ जाए तो उन सभी बातों को आप अपने lotus पे इम्प्लीमेंट करें तो निश्चित रूप से आपके lotus में हंड्रेड परसेंट फूल खिलेगा। दोस्तों, मैंने लगभग तीन साल से lotus पे एक्सपेरिमेंट किया है और हमारा ये अनुभव कहता है कि अगर आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखें तो आप निश्चित मानिए कि आपके lotus में हंड्रेड परसेंट ब्लूमिंग होगी। सबसे पहले बात आइए बात करते हैं सॉइल या पॉटिंग मिक्स की। दोस्तों, lotus के लिए क्ले सॉइल की आवश्यकता होती है, जिसे हमारे गांव के एरिया में पड़ोर कहते हैं। अगर आप अपने टब में lotus उगाना चाहते हैं तो पड़ोर की व्यवस्था आपको करनी ही पड़ेगी, क्योंकि इसका कोई भी ऑप्शन नहीं है। हालांकि जो गार्डन सॉइल वगैरह होती है उसमें हमने भी lotus लगाया हुआ है और बहुत हमको मैनेज करना पड़ा तब हम हमारे इसमें फ्लावर फ्लावर आ पाया है। तो अगर आप lotus को खिलाना चाहते हैं तो सबसे पहले
Please subscribe my channel. Thank you.
जो पहली प्रायोरिटी है वो आपको क्ले सॉइल की व्यवस्था ही करनी पड़ेगी। ऐसा तालाब की मिट्टी लेनी पड़ेगी जिसमें कमल के कमल खिल रहा हो और इसमें बर्मी कंपोस्ट और काउ डंग वगैरह भी आपको मिलाना पड़ेगा। lotus डेडिकेटेड हमने पॉटिंग मिक्स कैसे बना सकते हैं, ये हमने पहले एक वीडियो बनाया हुआ है, इसका हम लिंक भी दे देंगे, तो कृपया चेक कर लें कि किस प्रकार से आप जो है इसके जो है सॉइल मिक्स या पॉटिंग मिक्स बना सकते हैं। दोस्तों, दूसरी सबसे बड़ी बात ये होती है कि lotus को प्रॉपरली जो है धूप की आवश्यकता होती है। माने ये ऐसा पौधा है जिसको फुल सनलाइट की आवश्यकता होती है, तो आप इसको ऐसी जगह पर रखें जहाँ पे चार से पाँच घंटे तक इसको लाइट प्रॉपरली मिलती रहे। अगर चार से पाँच घंटे प्रॉपरली लाइट इसको नहीं मिलेगी तो भी आपका फ्लावर जो है इसमें नहीं खिलेगा, क्योंकि जो lotus होता है ये लॉन्ग डे प्लांट होता है, माने इसको ज़्यादा धूप की आवश्यकता होती है और जब तक इसका वेजिटेटिव पार्ट सेक्सुअल पार्ट में कन्वर्ट नहीं होगा तब तक जो है आपके प्लांट में फ्लावरिंग नहीं होगी। तो दूसरी बात यह है कि आपको सनलाइट की प्रॉपरली आपको व्यवस्था करनी पड़ेगी। आपको ऐसी जगह रखना पड़ेगा जहाँ पे सुबह से लेकर कम से कम छः से सात घंटे इसको लगातार लाइट मिलती रहे। दोस्तों, आइए बात करते हैं फंगल इन्फेक्शन की। lotus का Tuber अक्सर ख़राब हो जाता है।
तो आप जिसे देख रहे होंगे यहाँ पे इस प्रकार से ये जितनी पत्तियाँ हैं हम आपको दिखा रहे हैं, पत्तियाँ ही बता देती हैं कि आपका ट्यूबर ख़राब हो रहा है। ये जो lotus है इसका ट्यूबर अंदर अंदर ख़राब हो रहा है। आप ध्यान से देखेंगे तो पत्ती के किनारे पे वेवी स्ट्रक्चर बनता है, माने तरंग जैसा स्ट्रक्चर बनता है। तो आप समझ लीजिए कि आपका जो lotus है इसमें रॉट रॉटिंग हो चुकी है, माने इसमें फंगस लग चुका है। तो इसका भी आपको प्रॉपरली ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। दोस्तों देखिए, ये आप ध्यान से देखिए, जितना भी इस प्रकार की पुरानी पत्तियां हैं इनको आपको प्रॉपरली रिमूव करते रहना पड़ेगा और इसको lotus को आपको प्रॉपरली फीड भी कराना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत बड़े तालाब में उगने वाला पौधा है और इसको हम जब छोटे टब में उगाते हैं तो चूँकि हैवी फीडर होता है तो कुछ ही दिन में ये जो मिट्टी मिट्टी में न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनको एग्जॉस्ट कर ले जाता है। तो आप एक चार्ट बना लें, आ, हमने पिछले वीडियो में बताया कि चाहे आप चार्ट बना लें चाहे आप डायरी बना लें, और कम से कम 21 दिन में आपको एक बार एनपीके का फीड देना है और एक बार इसमें डीएपी का फीड देना है। इस प्रकार से अगर आप फीड देते रहेंगे और ख़राब पत्तियाँ या पुरानी पत्तियों को लगातार रिमूव करते रहेंगे तो आपके lotus में ब्लूमिंग हो सकती है। आ, दोस्तों जो सबसे बड़ी और एक फैक्टर मैं बताता हूँ जो फैक्ट करता है, अगर आप बीज से इसको उगाते हैं तो कम से कम 2 से 3 साल लग जाते हैं तब जब आप प्रॉपरली इसकी केयर करें। और अगर आप इसकी प्रॉपरली केयर नहीं कर पाते हैं तो फिर आप जो है इसमें जो है फ्लावरिंग होगी ही नहीं और आप निराश हो जाएंगे। तो सबसे अच्छा इसका तरीका है कि ऑनलाइन बहुत सारे जो lotus नर्सरीज़ हैं वहाँ से lotus आप ले सकते हैं। थोड़ा महंगा मिलता है lotus, कम से कम 700 के आसपास मिलेगा एक छोटा सा lotus lotus का ट्यूबर। तो वहाँ से आप ट्यूबर परचेज कर लें हाइब्रिड वाला, और उसको अगर आप लगाते हैं तो उसमें आपको ज़्यादा देखभाल नहीं करनी पड़ेगी और आपका जो पौधा है, जो प्लांट है, इसमें निश्चित रूप से ब्लूमिंग होने लगेगी। दोस्तों दूसरी बात और भी है कि अगर आप तालाब से ट्यूबर निकालते हैं और तालाब से ट्यूबर निकाल के अगर आप अपनी इसमें मिट्टी में लगाते हैं तो फिर आपको तालाब वाला माहौल देना पड़ेगा, उसी प्रकार से आपको मिट्टी भी बनानी पड़ेगी, lotus की प्रॉपर्ली सफाई भी करते रहना पड़ेगा, क्योंकि इसमें बहुत सारी दिक्कतें और भी आ जाती हैं। यहाँ पे एक और जो फैक्टर फैक्ट करता है, अगर आप टब में लगाते हैं तो भी आपका lotus जो है ब्लूम करने की संभावना कम हो जाती है, क्योंकि जब जून की गर्मी पड़ती है, माने जो महीना पड़ रहा है इसमें भयंकर गर्मी पड़ रही है, इसमें टब गर्म हो जाता है और इसमें पाई जाने वाली जितनी मिट्टी है वो भी सब गर्म हो जाती है। इसका मतलब ये होता है कि जो lotus का ट्यूबर है वो हीट हो जाता है और हीट होने की वजह से भी lotus का ट्यूबर ख़राब होने लगता है। तो आपको इस बात की विशेष कोशिश करना चाहिए, अगर आपके पास मिट्टी का बहुत बड़ा बर्तन मिल जाए, जिसको हम लोग गांव में नाद कहते हैं, अगर उस नाद में आप lotus का ट्यूबर प्लांट करते हैं तो फिर भी आपका lotus की 90 परसेंट संभावना बढ़ जाती है कि इसकी ब्लूमिंग हो सकती है। क्योंकि हमने भी एक एक्सपेरिमेंट किया हुआ है, हमने अपने घर में टब में भी लगा रखा है और नाद में भी लगा रखा है। तो नाद में जो देसी lotus है उसमें ब्लूमिंग होने लगी है, लेकिन अभी भी हमारे टब वाले जो आप देख रहे हैं इनमें अभी तक ब्लूमिंग नहीं हुई है। इसमें एक हाइब्रिड lotus है, उसमें तो ब्लूमिंग स्टार्ट हो गई है, जिसका हमने वीडियो पिछली बार बनाया हुआ था। लेकिन अभी तक हमारे जो बीज से उगाया हुआ और तालाब से लाया हुआ जो Tuber है उसमें अभी तक भी ब्लूमिंग स्टार्ट नहीं हुई है। तो इसका बड़ा फैक्टर हम यही समझते हैं क्योंकि इसका Tuber ख़राब होने लगा है और इसमें जो है Tuber राटिंग होने लगी है। इसकी वजह, सबसे बड़ी वजह यही है क्योंकि गर्मी ज़्यादा पड़ रही है और गर्मी की वजह से जो है वो lotus का Tuber जो है वो ख़राब हो रहा है। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम इसी प्रकार की नई नई जानकारियाँ देते रहते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी और इन सब बातों का आप ध्यान रखेंगे। जय हिंद।